नमस्कार दोस्तों आज मैं पुना उपस्ती तो अपने चैनल हिल्ट केर पर एक नए टॉपिक के साथ जी हां आप सभी आद भी जानते हैं कि जब भी मैं आता हूं आपके हिल्ट से जुरा हुआ कोई नो कोई न्यू टॉपिक लेके आता हूं जिस टॉपिक के स्रीज में अगर मैं बात करूं तो मॉक्स क्लिव डियाश का कम पोजीशन है एमोकसा सिलीन एंड पोटासियम क्लाइमिनेट औरल सस्पेंसर इसने इमोकसा छिलीन पाया जाता है पोटासियम क्लाइमिनेट ओरल पाया जाता है यह सीरप है जो कि बच्चों के लिए मुखरूप से बना जाता है इसे बनाने का प्रोसेस है इसमें ड्राइ पॉडर पाया जाता है जिसे इसमें दिया हुआ डिस्टिल वाटर के साथ डिजॉल्व करके मिक्स करके तयार किया जाता है और इसके बाद इसका उपयोग किया जाता है तो सरपर्थम इसमें चार-पांच से इस्टिफ होते हैं जो इस परकार से इसमें दिखाया गया है सरपधम में जो पॉड़र का भा होता है उस भा होता थोटा है उस प्हघ्वाग dir को च्छो नियर और हने करते क्या है कि उसमें डिस्टिल वाटर जो होता है उस त्यूब को घुमा करके तोरते हैं jďो liah दिखाया है आपको सकिन अस्तांप पर तोर करके में जो आपको से जाता है जो और करते हैं आपके बच्चों के लिए उस मात्रहों में tees या पादसे मेल जो भी डोजेज होती है डॉक्टर के द्वारा लिखा जाता है उस डोज का आप उपयोग करते हैं यह आपको सरदिक खांसी जुखाम इसके अलावा जो है सो फीवर्ड सारे में काम आने वाला एंटीबायोटिक है एंटीबायोटिक का नाम इमोक्सासलीन इस जाता है छोटे वच्चों में इसका उपयोग होता है और बहुत ही अधिक उपयोगी दवा है अगर मैं बात करो इस इसमें मैं एक चीज़ आज न्यू एड करने जा रहा हूं जो कि इसके उपर दिखा गया है कभी-कभी होता क्या है कि यह डॉक्टर सेंपल अभी जो मेरे ओर बी इसे असे इस परकार से लिग करकर रहे से संबॉलाइज करके ऐससे सद्फिय दिया जाता है लेकिन कुछ लोगों के द्वारा से मार्केट में खवाकर में खपाएा जाता है जो की बिल्कुल लेना उचीत नहीं है यह जो है सफिद्ग्री आप कॉर्स्ट्टरों को और मैं इसका खुदु उप्योंग कर रहा हूं अपने बचों के लिए उप्योंग कर रहा हूं और आप भी इसका अपयोंग करें बहुत बेहतरीन दवा अटिबायोटिक बहुत ही बेहतरीन है जो इस परकार से है धन्यवाद मेरो वीडियो को देखने के लिए कि अधि कि अधि